Okay guys, welcome back. And मैं थर्ड क्वेश्चन लेकर आई हूँ। किसका लेकर आई हूँ पहले मैंने ये तो बताया ही नहीं है। ये लेकर आई हूँ मैं एक्सरसाइज। आपकी कौन सी एक्सरसाइज चल रही है हमारी, पार्ट थर्ड चल रहा है ये, किसका 1.2 एक्सरसाइज का, और ये थर्ड पार्ट लेकर आई हूँ। ये हमारा chapter 1 real number पर चल रहा है सब कुछ। ओके, तो थर्ड क्वेश्चन बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं, जल्दी जल्दी फिनिश करते हैं। ओके चलिए, तो इसमें भी क्या करना है हमें, जैसे पहले दो पार्ट आपने अगर देख लिए तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखे तो वो देख लेना, क्योंकि तीनों पार्ट ही बहुत इजी हैं, बहुत इंटरेस्टिंग सब है, बहुत ही ईजी है, बहुत ईजी है, मतलब आपको छोड़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बहुत ईजी है। बस देख लो, समझ लो और कॉपी पेन लेकर नोटबुक पर लिख लो, बस इतना सा काम करना है आपको। ओके ठीक है, तो ये थर्ड सम स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या करना है हमें, LCM फाइंड करना है और HCF फाइंड करना है। पिछली लास्ट video में मैंने यही बताया था, LCM HCF फाइंड करने का बहुत अच्छा तरीका बताया था। कोई बात नहीं, उस पर जाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, मैं इस video में आपको बताने वाली हूँ। जैसे कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, हमें तीन नंबर दिए गए हैं, 12 दिया गया है, 15 दिया गया है, 21 दिया गया है। हमें इसका क्या गया है कि हमें LCM फाइंड करना है और HCF फाइंड करना है। तो वो कैसे फाइंड करते होते हैं, सबसे पहले क्या करना है हमें इसके प्राइम फैक्टर निकालने हैं। ठीक है, इन्होंने कहा ना Prime Factorization Method, मतलब कि इसके फैक्टर निकालने हैं जो प्राइम नंबर्स होंगे। आपको प्राइम नंबर पता है, अगर नहीं पता है मैंने फर्स्ट video में बताया हुआ है, कृपा वो देख लेना, मैं यहाँ बताने वाली नहीं हूँ, sorry, I am sorry, I am sorry. ठीक है, तो इसके फिर क्या कौन से फैक्टर बनेंगे वो तो आपको सीधा ही देखते हैं, जैसे कि कौन, कौन से नंबर पर डिवाइड होता है वही फैक्टर होते हैं। ठीक है, ये 2 पर डिवाइड हो जाएगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो जाता है, टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाता है और थ्री वन ज़ा थ्री हो जाता है। ये निकल गए इसके फैक्टर, बस काम ख़त्म। और इस तरह से 15 का हो गया, 15 के कौन कौन से फैक्टर निकलने वाले हैं, पाँच से पंद्रह, पाँच एकम पाँच। और उसी तरह से हमारा 21 आ गया, 21 के फैक्टर थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन वन ज़ा सेवन। हाँ ओके, तो फैक्टर निकल गए। आगे क्या करना होता है, आगे बहुत इजी काम रह गया है। वो क्या करना होता है, पहले लिख लो 12 के कौन कौन से फैक्टर आए हैं, 2 इंटू टू इंटू थ्री। 15 के फैक्टर लिख लो थ्री इंटू फाइव। उसके बाद क्या उनसे फैक्टर रह गए हमारे 21 के, थ्री इंटू सेवन। हमें क्या करना होता है, चलो मैंने फैक्टर ये तो वैसे ऐसे ही देख कर लिख दिए, चाहे 1 पाना है इसके आगे पा लो, अगर नहीं पाना है तो आपकी मर्जी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। ठीक है, तो HCF क्या आ गया हमारा, HCF आता होता है जो तीनों में कॉमन नंबर होता है वो हमारा HCF होता है। तीनों में कॉमन नंबर क्या है, जैसे यहाँ 3 है, यहाँ भी 3 है, यहाँ भी 3 है, मतलब ऐसे कर लो, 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 क्या आ गया, मतलब ये बताया मैंने 3 3 3 कॉमन आ गया, तो ये हमारा हो गया HCF। और इसी तरह से LCM कैसे निकालते होते हैं, बहुत ईजी मेथड है। HCF के बिना जो जो नंबर मिले वो सब लिख लो। ये two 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 multiply two into यहाँ फाइव बचा और यहाँ क्या बच गया सेवन। अब ये कहना मत कह देना कि one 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 H C F या LCM में नहीं लिखा, वो अंडरस्टैंडिंग है कि वन की अगर मल्टीप्लाई किसी नंबर से भी करते हैं तो वही नंबर आ जाता है, तो इसलिए मैंने नहीं लिखा। ओके, कि इन दो नंबर्स को ले लो, ये ले लिया, ये ले लिया, ठीक है, मैंने वो बता दिया, और LCM में ये लिख लिया। और उसके बाद आगे क्या करना होता है, हमें HCF जो नंबर आया हमारा उसकी भी मल्टीप्लाई करानी होती है। अगर नहीं कराओगे तो LCM आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। और इसकी मल्टीप्लाई कर कर जो हमारा नंबर आएगा वो आने वाला है हमारा फोर ट्वेंटी। आपको मल्टीप्लाई करनी आती है, आप कौन सी क्लास में सीखे हुए हैं, ये हमारे क्लास फर्स्ट क्लास से ऑलमोस्ट सिखाई दिया जाता है कि मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, तो ये तो सिखाने वाली नहीं हूँ। <laughs> ओके ठीक है, फर्स्ट सम हो गया, बस इतना सा करना था। और सेकंड सम पर आते हैं। हमारे सेकंड सम हमें जो दिया गया है उसमें हमारे नंबर हैं seventeen, twenty three and twenty nine. Great या ग्रेट। अब मैं कहूँ इन नंबर्स के फैक्टर निकालो तो मुझे लगता है जिसको प्राइम नंबर पता होगा, जब फैक्टर निकालने होते हो निकालने आते होगे वो तो एक सेकंड में निकाल लेगा, क्योंकि ये नंबर किसी और पर डिवाइड ही नहीं होते। बस ऐसे ऐसे कुछ नंबर्स हैं ये, ये अपने आप में प्राइम नंबर्स हैं। देखो तो, तो फिर हमारा HCF क्या आ जाएगा, या यहाँ पर एक ध्यान रखना होता है HCF का, यहाँ पर HCF आपको दिखेगा ही नहीं, तो आप कहोगे तो इसमें कॉमन नंबर कोई आया ही नहीं है, लेकिन इसमें कॉमन है। वो क्या है वो अभी दिखाती हूँ मैं आपको। कौन कौन से फैक्टर बने हैं। सेवनटीन का फैक्टर क्या बना है, सेवनटीन मल्टीप्लाई वन। ट्वेंटी थ्री का फैक्टर क्या बना है, टू एंड थ्री। ट्वेंटी थ्री का फैक्टर बना है ट्वेंटी थ्री एंड वन। तो ट्वेंटी नाइन का फैक्टर क्या बना है, ट्वेंटी नाइन एंड वन। तो देखो ये कॉमन आ गया है, बाकियों में भी कॉमन आते हैं लेकिन मल्टीप्लाई करने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता उनको। और यहाँ पर हमारा HCF आ गया है वन। ये हो गया हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि इसमें क्या है, डिफरेंट ट्रिक है इसमें। ओके, डिफरेंट है कुछ तो ध्यान रखना इसमें। तो HCF हो गया, LCM क्या आएगा अब, LCM क्या होता है, बस जो जो नंबर बच गए उनको ले लो। जैसे क्या बच गया, thirteen multiply, oh sorry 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 seventeen multiply twenty three multiply twenty nine. अब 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 अगर आप इनकी मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास ये नंबर आ जाएगा। हो गया। कितना इजी सम है ना, खुद ही कर लेते, इतना क्या देखना है इसमें, फैक्टर निकालो हो जाएगा। जैसे हमारा थर्टीन को थर्ड क्वेश्चन आ गया है हमारा एट नाइन एंड ट्वेंटी फाइव। इसके पहले क्या करना है, हमें फैक्टर निकालने हैं। फैक्टर निकाल के क्या करना है, HCF निकालना है। HCF निकाल के क्या करना है, LCM निकालना है। क्वेश्चन हो जाएगा टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा वन, फाइव वन ज़ा फाइव ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा वन, फाइव वन ज़ा फाइव सॉरी।
तो उसके बाद अब निकालना है हमें इसमें से कॉमन। तो कॉमन देखो क्या आ रहा है, एट का फैक्टर क्या क्या आए हैं बताओ। Two multiply two multiply two multiply one. Nine के फैक्टर क्या क्या आए हैं, three multiply three multiply one. Twenty five के फैक्टर क्या आए हैं, five multiply five multiply one. अब HCF आप मुझे बता सकते हो, जो कि बहुत इजी है, क्योंकि इसमें भी वन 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 कॉमन आ रहा है और कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है, तो हमारा HCF आएगा वन। LCM क्या होगा, जो भी नंबर बाकी बचे हैं उनको मल्टीप्लाई कर दो। क्या क्या नंबर आए हैं, two two two, two multiply two multiply two, three multiply three, five multiply five. हाँ जी, मल्टीप्लाई कर लेना, मुझे बता देना आंसर क्या है, मैं नहीं लिखने वाली। इसका आंसर आएगा अठारह सौ। बाय, अलविदा, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।